संदर्भ। भारत में विधि व्यवस्था बनाए रखने और अपराधों की जांच करने का दायित्व राज्य पुलिस बल पर है, जबकि केंद्रीय बल उन्हें खुफिया और आंतरिक सुरक्षा चुनौतियों, जैसे उपद्रव या विद्रोह, से निपटने में सहायता देते हैं। केंद्र और राज्य सरकार के बजट का लगभग तीन प्रतिशत पुलिस व्यवस्था पर खर्च किया जाता है। भारत में पुलिस कार्य का संचालन या नियंत्रण करने वाला विधिक और संस्थागत ढांचा हमें अंग्रेजों से विरासत में मिला है। वर्तमान कानूनी ढांचा, जिसमें पुलिस अधिनियम अठारह सौ इकसठ और अन्य राज्य विशिष्ट कानून शामिल हैं, एक जवाबदेह पुलिस बल स्थापित करने में अधिक सक्षम नहीं है। जबकि कई सुधार प्रस्तावों को भारत सरकार और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा चिन्हित किया गया है, ऐसे सुधार वांछित सीमा तक प्राप्त या कार्यान्वित नहीं किए गए हैं। इस परिदृश्य में एक कुशल पुलिस व्यवस्था की ओर आगे बढ़ने के लिए आवश्यक है कि विधिक एवं संस्थागत ढांचे में उपयुक्त संशोधन किया जाए। भारतीय लोकतंत्र के संदर्भ में पुलिस की आदर्श भूमिका क्या है? पुलिस बलों की प्राथमिक भूमिका है कानूनों को बनाए रखना एवं प्रवर्तित करना, अपराधों की जांच करना और देश में लोगों की सुरक्षा सुनिश्चित करना। भारत जैसे विशाल एवं वृहत आबादी वाले देश में पुलिस बल अपनी भूमिका अच्छी तरह से निभा सकें, इसके लिए आवश्यक है कि कर्मियों, हथियार, फोरेंसिक, संचार एवं परिवहन सहायता के मामले में वे अच्छी तरह से सुसज्जित हों। इसके अलावा उनके पास अपने दायित्वों को पेशेवर रूप पूरा कर सकने के लिए परिचालनात्मक स्वतंत्रता हो, उनके लिए संतोषजनक कार्य दशा हो, जैसे विनियमित कार्य के घंटे और पदोन्नति के अवसर, जबकि खराब प्रदर्शन या शक्ति के दुरुपयोग के लिए उन्हें जवाबदेह बनाया जा सके। चूंकि अपराध और राज्य विरोधी कृत्यों, विद्रोहों का स्वरूप बदलता जा रहा है और वे अधिक परिष्कृत होते जा रहे हैं, समय समय पर पुलिस सुधार किया जाना भी आवश्यक है। भारत में पुलिस कार्य से संबद्ध प्रमुख चुनौतियां। निम्न पुलिस जनसंख्या अनुपात। जनवरी 2016 में राज्य पुलिस बलों में 24 प्रतिशत रिक्तियां, लगभग 5.5 लाख रिक्तियां दर्ज की गई थीं। इस प्रकार वर्ष 2016 में जबकि अनुमत पुलिस क्षमता प्रति लाख व्यक्ति पर एक सौ इक्यासी पुलिसकर्मी होनी चाहिए थी, इनकी वास्तविक संख्या एक सौ सैंतीस ही थी। उल्लेखनीय है कि संयुक्त राष्ट्र यूएन ने प्रति लाख जनसंख्या पर 222 पुलिसकर्मियों की अनुशंसा की है। कर्मियों की कमी के परिणामस्वरूप पुलिसकर्मियों पर कार्य का अत्यधिक बोझ होता है, जो न केवल उनकी प्रभावशीलता एवं दक्षता को कम करता है, जिसके परिणामस्वरूप जांच कार्य ठीक से नहीं हो पाता, बल्कि इससे मनोवैज्ञानिक संकट भी उत्पन्न होता है और लंबित मामलों की संख्या बढ़ती जाती है। राजनीतिक दबाव। पुलिस कानूनों के अनुसार केंद्रीय और राज्य पुलिस बल दोनों ही राजनीतिक कार्यकारियों के नियंत्रण में रखे गए हैं। राजनीतिक नेताओं द्वारा प्रायः ही राज्य के वर्तमान राजनीतिक मिजाज के अनुसार पुलिस की प्राथमिकताओं के साथ छेड़छाड़ की जाती है।
द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग आक ने वर्ष 2007 में पाया था कि राजनेताओं द्वारा व्यक्तिगत या राजनीतिक कारणों से पुलिसकर्मियों को अनुचित रूप से प्रभावित किया जाता है। औपनिवेशिक विरासत। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद देश के पुलिस प्रशासन को सुव्यवस्थित करने के लिए अंग्रेज सरकार द्वारा वर्ष 1861 का पुलिस अधिनियम लाया गया था। यह अधिनियम गणतांत्रिक भारत के 75 वर्ष बीतने के साथ अब जनसंख्या की लोकतांत्रिक आकांक्षाओं के अनुरूप नहीं रह गया है। जनता की धारणा। द्वितीय आक रिपोर्ट में कहा गया कि भारत में पुलिस पब्लिक संबंध असंतोषजनक है क्योंकि आम लोग पुलिस को भ्रष्ट, अक्षम एवं गैर जवाबदेह मानते हैं और प्रायः उनसे संपर्क करने में संकोच करते हैं। अवसंरचनात्मक कमी। वर्तमान पुलिस बलों के लिए सुदृढ़ संचार सहायता, आधुनिक हथियारों और उच्च गतिशीलता की आवश्यकता है। वर्ष 2015-16 के कैग ऑडिट, सीएजी ऑडिट्स में पाया गया कि राज्य पुलिस बलों के पास हथियारों की कमी है। इसके अतिरिक्त पुलिस अनुसंधान और विकास ब्यूरो ने पाया कि राज्य बलों के पास आवश्यक वाहनों के स्टॉक में 30.5 प्रतिशत की कमी है। बदलती प्रौद्योगिकी, चुनौतीपूर्ण होता पुलिस कार्य। अगले दशक में डिजिटलीकरण, हाइपरकनेक्टिविटी और डेटा की घातीय वृद्धि में तेजी आने का अनुमान है। जैविक हथियार, बायोवेपन्स और साइबर हमले जैसे विभिन्न क्षेत्रों के अभिसरण से प्रभावी पुलिस कार्य के लिए खतरा उत्पन्न हुआ है। आगे की राह। पुलिस बल को एक स्मार्ट बल बनाना। भारतीय पुलिस बल को सख्त एवं संवेदनशील, स्ट्रिक्ट एंड सेंसिटिव, आधुनिक एवं गतिशील, मॉडर्न एंड मोबाइल, सतर्क एवं जवाबदेह, अलर्ट एंड अकाउंटेबल, विश्वसनीय एवं उत्तरदायी, रिलायबल एंड रिस्पॉन्सिव और तकनीकी कुशल एवं प्रशिक्षित, टेक सैवी एंड ट्रेंड बनाने की आवश्यकता है। विभिन्न अध्ययनों से संकेत मिलता है कि जब पुलिस अधिकारी नागरिकों के साथ गरिमापूर्ण व्यवहार करते हैं, संवाद में उन्हें बराबर की अभिव्यक्ति का अवसर देते हैं और पारदर्शिता एवं जवाबदेही के सजग विचारों से निर्देशित होते हैं, तो ये लोगों द्वारा कानूनों के अनुपालन को सुदृढ़ करता है और अपराध को प्रेरित करने वाले परिदृश्यों में सुधार लाता है। कम्युनिटी पुलिसिंग को बढ़ावा देना। सामुदायिक विधि व्यवस्था कार्य या कम्युनिटी पुलिसिंग, कम्युनिटी पुलिसिंग को बढ़ावा देना विवेकपूर्ण होगा, क्योंकि इसमें अपराध एवं अपराध से संबंधित मुद्दों को हल करने के लिए पुलिस और समुदाय के सदस्य मिलकर कार्य करते हैं तथा ये जनता पुलिस संबंधों में भी सुधार लाता है। पुलिस शिकायत प्राधिकरण की स्थापना। सर्वोच्च न्यायालय के अनुसार पुलिस कदाचार की शिकायतों की जांच के लिए एक स्वतंत्र शिकायत प्राधिकरण की आवश्यकता है। आदर्श पुलिस अधिनियम 2006 के अनुरूप प्रत्येक राज्य को एक प्राधिकरण की स्थापना करनी चाहिए जिसमें उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीशों, नागरिक समाज के सदस्यों, सेवानिवृत्त पुलिस अधिकारियों और दूसरे राज्य के लोक प्रशासकों को रखा जाए।
साइबर अपराध का मुकाबला करने के लिए साइबर पुलिसिंग को मजबूत करना। चूंकि अपराध अधिक परिष्कृत, जटिल और अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति के होते जा रहे हैं, नए डिजिटल अन्वेषण एवं डेटा प्रबंधन क्षमताओं के साथ साथ नवीन एआई संवर्धित साधनों का होना महत्वपूर्ण है। उदाहरण के लिए, देश भर में साइबर अपराध की स्थिति को उपयुक्त रूप से समझने के लिए संबंधित आपराधिक आंकड़ों को अद्यतन किया जाना आवश्यक है। नियुक्तियों में पारदर्शिता, आपराधिक न्याय प्रणाली की संरचना को सुदृढ़ करने हेतु पुलिस सुधार महत्वपूर्ण है। सर्वोच्च न्यायालय के निर्देशों के अनुरूप पुलिस अधिनियम 1861 में संशोधन किया जाना चाहिए। चूंकि पुलिस महानिदेशक, राज्य में पुलिस व्यवस्था के प्रमुख, की नियुक्ति का विषय पुलिस प्रशासन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, ऐसी नियुक्तियों के लिए एक पारदर्शी और योग्यता आधारित प्रक्रिया तैयार की जानी चाहिए। महिलाओं के निम्न प्रतिनिधित्व के मुद्दे को संबोधित करना। उल्लेखनीय है कि संसदीय स्थायी समिति द्वारा राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को पुलिस बल में महिलाओं का 33% प्रतिनिधित्व सुनिश्चित करने हेतु एक रोडमैप तैयार करने की सलाह दी गई है। इसमें प्रत्येक जिले में कम से कम एक महिला पुलिस स्टेशन स्थापित करने की भी अनुशंसा की है।
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just.